हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel nine school of knowledge पर। दोस्तों, Punjab सरकार ने नई भर्ती निकाली है। ये नई भर्ती Punjab state transmission corporation limited यानी कि P S T C L में निकली है। इसमें जो टोटल बारह कैटेगरीज हैं, जिसमें A E O T account officers, assistant manager assistant manager HR और IT, divisional accountant, JE sub station की वैकेंसीज आई हैं और Clerk की भी वैकेंसीज हैं एलडीसी की। इसमें ये सी आर ए नंबर दस दो हज़ार इक्कीस है Punjab state transmission corporation limited में। इसकी जो ओपनिंग डेट है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की, वो है छब्बीस अप्रैल 2021 को 10 बजे से। लास्ट डेट है इसकी 17 मई यानी सत्रह पाँच दो हज़ार इक्कीस स्टेप वन की। और जो फीस डिपॉजिट करने की जो स्टेप टू है उसकी है उन्नीस पाँच दो हज़ार इक्कीस। यहाँ पर जो वैकेंसीज हैं, यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। असिस्टेंट इंजीनियर ओटी इलेक्ट्रिकल की तिरतालीस वैकेंसीज हैं। इसके लिए डिग्री होनी चाहिए BE BTech BSc degree in electrical में या इलेक्ट्रॉनिक्स में किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। असिस्टेंट इंजीनियर ओटी सिविल में भी डिग्री होनी चाहिए। इसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी छः है। अकाउंट ऑफिसर की सात वैकेंसी है। इसके लिए C A C W A C M A होना चाहिए। असिस्टेंट मैनेजर एच आर के लिए दो साल की एम बी ए डिग्री हो या पीजी डिप्लोमा हो साठ परसेंट के साथ किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। असिस्टेंट मैनेजर आईटी के लिए बीटेक या बीई बीएससी होनी चाहिए आईटी या कंप्यूटर साइंस में साठ परसेंट मार्क्स के साथ। डिविजनल Accountant के लिए बीकॉम होनी चाहिए साठ परसेंट के साथ, एमकॉम हो पचास परसेंट के साथ, या सीए इंटर या C A C W A inter C M A inter हो। जूनियर इंजीनियर सब स्टेशन की 200 वैकेंसीज हैं। इसके लिए तीन साल का डिप्लोमा हो या चार साल का डिप्लोमा या डिग्री होनी चाहिए, बीटेक हो या बीएससी हो, बीई हो इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स में। जूनियर इंजीनियर सिविल की पंद्रह वैकेंसी है। इसके लिए डिप्लोमा या डिग्री होनी चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में। जूनियर इंजीनियर कम्युनिकेशन की ग्यारह वैकेंसी है। इसमें डिप्लोमा या डिग्री होनी चाहिए इलेक्ट्रॉनिक्स और टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में। टेलीफोन मैकेनिक की पंद्रह वैकेंसी है। इसके लिए भी तीन या चार साल का डिप्लोमा होना चाहिए, डिग्री हो।
इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में। एलडीसी यानी लोअर डिविजनल Clerk की और टाइपिस्ट की वैकेंसीज है एक सौ चालीस। इसके लिए पचास परसेंट के साथ कोई भी बैचलर डिग्री हो, इसमें बीए भी हो सकती है। और एलडीसी Clerk Accountant की चालीस वैकेंसीज के लिए बैचलर डिग्री होनी चाहिए कॉमर्स में पचास परसेंट मार्क्स के साथ। इसमें टेंथ तक पंजाबी ज़रूरी है। एज लिमिट वही एई की वैकेंसी के लिए अकाउंट ऑफिसर, असिस्टेंट मैनेजर की वैकेंसीज के लिए बीस से सैंतीस साल। और जो JE की divisional accountant sub station, junior sub station की वैकेंसीज के लिए telephone mechanics, LDC LDC accounts की वैकेंसीज के लिए जो एज लिमिट है वो अठारह से सैंतीस साल है। एज रिलैक्सेशन वही है S C S T O B C P W D candidate के लिए जो होता है एज पर गवर्नमेंट रूल। इसमें सिलेक्शन प्रोसेस है दो सौ नंबर का ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएँगे। इसमें ज़ीरो पॉइंट दो पाँच की नेगेटिव मार्किंग वन फोर्थ होगी, दो घंटे का रिटर्न सी बी टी होगा, जिसमें सब्जेक्ट से रिलेटेड सभी पोस्टों के लिए साठ मार्क्स के और बाकी जो मैट जनरल नॉलेज है, रीजनिंग है, इंग्लिश है, उसके चालीस मार्क्स आएँगे और मीडियम ऑफ एग्ज़ाम वो इंग्लिश होगा। इसमें एलडीसी का सिलेबस जो Clerk के लिए है, टाइपिस्ट के लिए है, उसका अलग है। इसमें करंट अफेयर, जनरल नॉलेज बीस नंबर की, कंप्यूटर दस नंबर का, लॉजिकल रीजनिंग पच्चीस की, मैथ जो न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड है वो पच्चीस का और जनरल इंग्लिश बीस नंबर की आएगी। इसमें जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है रिजर्व कैटेगरी के लिए चालीस परसेंट है और जनरल कैटेगरी के लिए पचास परसेंट है। जो ऑनलाइन टेस्ट है इसका वो जून जुलाई में हो सकता है 2021 में। ये टेंटेटिव एग्जाम डेट है, ये चेंज भी हो सकती है ड्यू टू एडमिनिस्ट्रेशन रीजन, यानी कि कोरोना भी चल रहा है आजकल। तो ये आगे जो एप्लीकेशन फ़ी है रिजर्व कैटेगरी को छोड़कर, जो एससी कैटेगरी है इसको छोड़कर और पी पर पी पर्सन विद डिसेबिलिटी को छोड़कर, ईडब्ल्यूएस को छोड़कर सभी कैटेगरी हैं जो उसके लिए बारह सौ रुपये तो एप्लीकेशन फ़ी, जीएसटी दो सौ सोलह, चौदह सौ सोलह plus bank charges. SC category के लिए चार सौ अस्सी प्लस छियासी, पाँच सौ छियासठ प्लस बैंक चार्जेस और ईडब्ल्यूएस के लिए चार सौ अस्सी प्लस छियासी।
तो ये थी एक इन्फॉर्मेशन जो Punjab में वैकेंसीज आई हैं P S T C L में। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को Subscribe ज़रूर करें, वीडियो को Like करें। धन्यवाद। जय हिंद, भारत माता की जय।